नमस्कार दोस्तों मैं सर्विन जांगिड दोस्तों आज का मारा पर्षन है x प्लस 1 अपून x ब्राबर है 3 तो x की पावर 7 प्लस 1 अपून x की पावर 7 ब्राबर क्या होगा ऐसा है दूसरा पर्षन है x माइनेस 1 अपून x ब्राबर है 4 तो X की पावर 5 माइनेस 1 अपन X की पावर 5 ब्राबर क्या होगा दोस्तो ऐसे परसेनों को हम कैसे ट्रिक से सोल कर सकते हैं वह आज इस वीडियो में हम आपको बताऊंगा और दोस्तो इनकी जो पावर्स दे रखे हैं जैसे यहाँ पर इसकी घात कितनी है 7 या पर इसकी घात कितनी है 5 तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमें स्क्वाइर करना है या क्यूब करना है क्योंकि मारे पास में फोर्मिलेटर दो ही है एक तो स्क्वाइर का एक है क्यूब का तो सबसे पहले हम यही सीखते हैं कि हमें इनको सोल कैसे करना है इनके powers को निकालना कैसे है तो एक example के मादे में से हम समझते है जैसे हमें दे रखा कि x plus 1 upon x बराबर है 5 तो x square plus 1 upon x square बराबर क्या होगा दोस्तो इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें मैंने बताया था कि square कैसे निकालते हैं, cube कैसे निकालते हैं मिल जाएगा, i button पर लिंक नजरा रहा है तो वहाँ से आप देख सकते हैं क्योंकि जब तक आप वो formula नहीं सिखोगे आपको इस वीडियो समझ में नहीं आएगा क्योंकि इस वीडियो में मैं आप पुरा बता नहीं सकता तो उस वीडियो में आपको बताया था जब आपसे दुगना पूछे तब हमेशा square निकालते हैं आपसे तीन गोना पूछे तो cube यहाँ पर क्या है x plus 1 upon x तो यानि a plus b का holy square का formula लगा दो और दोस्तो a plus b का holy square का formula क्या होता है यह होता है a square plus b square plus 2ab तो इसका square x square plus b square तो 1 upon x का square आगे क्या है बराबर इधर 5 का square भी करोगा आप बराबर में तो आजएगा 25 a square plus b square plus 2ab तो इधर जो plus का 2 है वो बराबर की निसान से इस साइड में आएगा तो minus का 2 हो जाएगा तो यहापर आपका 25 minus 2 यह हो जाएगा 23 क्योंकि इसका formula दोस्तों यह होता है k square minus 2 यह पहले वाले वीडियो में ने बता दिया है जब इस power दुगनी पूछे तो इस square करते है अगर power आपसे 3 गुणी पूछे x cube तो इसका cube कर दो तो a plus b का whole cube क्या होता है वो formula लगा दो a cube plus b cube plus 3ab तो उसमें क्या होता है plus का 3 आता है तो इधर 5 का तो सबसे पहले क्या करेंगे 5 का cube करेंगे minus 3 into 5 क्योंकि उसका formula दोस्तों होता है k cube minus 3k तो इधर 5 का cube हो जाएगा 125 minus 15 तो आजाएगा 110 जैसे x minus 1 upon x ब्राबर देर का 3 और हमसे पूछे x की power 4 plus 1 upon x की 4 ब्राबर क्या होगा तो यहाँ पर power कितने पूछे है 4 और यहाँ पर क्या है 1 तो इसमें देखो आपकी यह कौन सी table में आता है 2 की table में आता है 3 की table में 2 की table में आता है अगर आप 4 के 2 कडे करोगे तो बनेंगे 2 into 2 इसका मदला आपको 2 बार square करना है ज्यान से समझना है दोस्तों यहाँ पर आपको 2 बार square करना है तो सबसे पहले आप इसका square करो x minus 1 upon x याँ ए ए माइनस b a minus b का square होता है a square यानि x square plus b square 1 upon x square minus 2ab यह minus 2ab है इधर 3 का square करोगे 9 इधर का माइनस उदर आएगा तो होजाएगा plus 2 तो होजाएगा 11 x square plus 1 upon x square बराबर होगा 11 हमसे पूछा क्या है x की power 4 यानि एक बार इसका फिर से square करना पड़ेगा अब यहाँ पर क्या है plus तो a plus b कहुली square लगा दो a square तो x की power 4 plus b square तो 1 upon x की power 4 या पर क्या है plus 2 यह भी आएगा तो सबसे पहले क्या करें 11 का square और जो plus 2 यह भी वो माइनस में हो जाएगा 11 का square 121 माइनस 2 तो हो जाएगा 119 अब दोस्तों पहला परसं x plus 1 upon x बराबर है 3 तो x की power 7 plus 1 upon x की power 7 आप तो बस पावर्स पे धान दो क्या है 7 तो 7 ना तो 2 की table में आता है ना 3 की table में आता है तो हम इसको ऐसी निकाल ले सकते इसके टुकड़े करो आप इसको आप क्या लिख सकते हो जैसे 4 plus 3 4 plus 3 तो सबसे पहले आप क्या करोगे x की power 4 निकालो फिर x की power 3 निकालो तो सबसे पहले आपर x plus 1 upon x पराबर है 3 तो square कर दो a plus b का holy square लगा तो x square plus 1 upon x square इदर क्या इसका भी square करोगे 3 का square होता 9 उसमें से minus करोगे 2 तो आज़ेगा 7 यह formula मैं ने बता दिया है इदर plus का 2 उदर जाएगा minus का हो जाएगा लेगन हमें x की power 4 करनें तो एक बार इसका फिर से square करो तो x की power 4 plus 1 upon x की power 4 फिर से plus है तो plus 2 इब भी आएगा वो minus का हो जागा 7 का square होता है 49 49 49 में से minus करोगे 2 तो आज़ेगा 47 तो हमारे पास में x की power 4 plus 1 upon x की power 4 बराबर होगा 47 अब हमें क्या निकाला है cube x plus 1 upon x बराबर देर का 3 तो x cube plus 1 upon x cube बराबर क्या होगा इसका cube कर दो a plus b का whole cube का formula x cube plus 1 upon x cube बराबर क्या होगा formula होता है k cube minus 3k k बराबर यहाँ पर क्या है 3 तो सबसे पहले क्या अगरो 3 का cube 27 minus 3 गोना 3 ही होता है 18 18 यहां से इसका मानागा 47 यहां से मानागा इसका 18 अब क्या करेंगे दोस्तो इधर से पावर 4 इधर से पावर 3 अब इन दोनों को क्या कर देंगे गुणा कर देंगे जब आधार बराबर हो तो गाते क्या होती है जूड जाती है इधर से आएगा 4 इधर से आएगा 3 तो हो जाएगा 7 जैसे x की पावर 4 प्लेस वन अपून x की पावर 4 इसको इंटू करोगे x की पावर 3 प्लेस वन अपून x की पावर 3 से तो इधर से x से पावर 4 का माने 47 और इसका माने 18 अब इसको जब 16 करोगे इधर क्या x इधर क्या x आधार बराबर तो गाती जूर जाएंगी तो यहाँ पर 4 यहाँ पर 3 है तो x की पावर हो जाएगा 7 प्लेस अब इसको इंटू करोगे इस से तो उपर बचेगा x क्योंकि नीचे क्या 3 है एक कर जाएगा अब इसको गुणा करोगे इस से तो नीचे पर जाएगा x प्लेस अब इसको नीचे गुणा करोगे इसको तो जाएगा x की पावर 7 बराबर 47 गुणा 18 गुणा 7 होता है 126 बचा कितना 12 बैतर और यह जाएगा 84 हमें निकालना x की पावर 7 प्लेस वन अपून x की पावर 7 इसको इधर रख लेंगे बाकी इधर आजाएगा x प्लेस वन अपून x आजाएगा इधर तो x प्लेस वन अपून x का मान कितना है 3 इसका जो दोस्तों मान वो कितना है 3 है इधर plus का इधर आग किसका वाजयागा minus का तो यहाँ पर आजयागा minus का 3 और 846 में minus करोगे तीन तो आजयागा 843 इसका मानागा 843 इसका sort trick दोस्तों ये है कि ऐसे person वो हम क्या करते हैं जैसे x की power 4 निकालो x की power 3 निकालो उनको गुणा करतो multiply करतो उसमें से minus करते हो हमेसा ये वाली value उसमें से जो दे रखे ही ये value हमेसा minus होती है यहां से भी आप देख सकते हो ये value minus हुई है अगला person है x minus 1 upon x ब्राबर 4 तो x के पाउर 5 minus 1 upon x के पाउर 5 ब्राबर क्या होगा 5 है ना तो 2 की टेबल में आता ना 3 की टेबल में तो क्या हो जाएगा 2 plus 3 एक बार square करो एक बार cube करो फिर उपर वाले ही तरह करना है सबसे पर square तो a minus b का whole square लगेगा a square plus b square minus 2b तो minus का 2 उदर जाएगा तो हो जाएगा अलस का 4 का square 16, 16, 18 अब क्या करोगे cube निकालना है तो x minus 1 पूर x पर आपर 4 इसका cube निकालोगे तो a minus b का whole cube का formula हो जाएगा a cube minus b cube minus 3abc into a plus b तो हमें तो आगे ध्यान नहीं देना है हमें ध्यान देना minus वाले पर minus का है तो उदर जाएगा plus का 3k तो यहाँ पर हो जाएगा तो 4 का cube plus 3 into 4 क्योंकि इसका formula मैंने बता दिया क्या होता है अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो इस वीडियो के description का वहाँ से आप देख सकते है पहले part में मैंने बताया था कि यह कैसे होता है तो आजएगा 76 यहाँ पर क्या 18 जैसे मैंने उपर बताया था सबसे पहले क्या रहे है इन दोनों को multiply कर दो और उसमें से minus कर दो यह वाली value तो इसका मान आ जाएगा हम try करते हैं कि सही है गलत है जैसे x square plus 1 upon x square इसको into करते है x की power 3 minus 1 upon x की power 3 इसका मान तो कितना है 18 इसका मान कितना है 76 तो कितना हो जाएगा x की power 5 इसको multiply करोगे तो minus 1 upon x इसको multiply करोगे तो plus का x और जाज़गा x की power 5 बराबर 18 गुन अच्छा होता है 108 बचा 10 और 126, 136 अब क्या करेंगे इसमें हमें निकालना है x की power 5 minus 1 upon x की power 5 इन दोनों को रख लेंगे यह वाला क्या है x minus 1 upon x टेको सेम यही है मैंने बताया था इसमें हमें सा उपर वाला बसता है x minus 1 upon x तो x minus 1 upon x और इसका मान कितना है दोस्तो 4 यह इदर जाएगा किसका हो जाएगा minus का हो जाएगा तो इसमें से minus करोगे 4 तो आ जाएगा यह 1364 यह दोस्तो इसका answer हो गया तो इस प्रकार से दोस्तों ऐसे question को बड़ी आसानी से solve कर सकते हैं यह trick आपको पसंद आएगे तो दोस्तों comment section में comment करके जुरूर बताना और वीडियो देखनिकल इनमा